यदि आप सबसे अधिक प्रेम परमेशुर से करते हैं तो आप भी हर एक परिक्षा में उत्तिन हो जाएंगे वो समस्या, वो रोग, वो बिमारी, वो दुर्बलता, वो करजे, वो परिशानिया, वो संकट, वो विरोध, वो सारी बाते जो आज इनके जीवन में हैं और उन बातों से प्रबु वो स्ट्रगल कर रहे है, सफर कर रहे है खुदा दोस्तों हम आपका स्वागत करते हैं आज रात की प्रातन में और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, उत्पति किताब उसके 22 अध्याई से जब अबराहम का बेटा इस हक पैदा हुआ, वो बड़ा होने लगा, तब परमेश्वन ने अबराहम की परिक्षा की हम लोग देखते हैं 22 अध्याई एक और दो पद, जहांपर कुछ इस प्रकार से लिखा है इन बातों के पश्चात ऐसा हुआ, कि परमेश्वन ने अबराहम से यह कहकर उसकी परिक्षा की हे अबराहम, उसने कहा, देख मैं यहां हूँ, उसने कहा, अपने पुत्र को अर्थात, अपने एक लोते पुत्र इस सहक को, जिससे तू प्रेम रखता है, संग लेकर मौर्या देश में चला जा, और वहां उसको एक पहार के उपर, जो मैं तुझे बताऊंगा, हों बली कर की चड़ा, दोस्तों यहां पर हम देखते हैं, परमेशु ने अबराहम की परिच्छा की, और कैसी परिच्छा, कि परमेशु ने अबराहम से कहा, कि अबराहम अपने एक लोते बेटे को, जो कि इस सहक है, उसे बली कर दे, उसे बली करके चड़ा दे, दोस्तों इसका तब ये नहीं है, परमेशुर केवल और केवल अबराहम की परिक्छा कर रहे हैं, उसके विश्वास की परख यहां पर हो रही है, और परमेशुर ने उससे कहा, तो अपने बेटे को बली करके चड़ा दे, जिससे तो प्रेम रखता है, आप जानते हैं कि पहले, परमेशुर ने अबराहम से कहा कि तू अपना घर, अपना देस, अपने कुतुम्बियों को छोड़कर मेरे पीछे हो ले। और वो परमेशुर के पीछे चल पड़ा। क्यों? क्योंकि वो परमेशुर से प्रेम करता है, परमेशुर पर विश्वास रखता है। आज जब काफी सालों हपे में उसका बेटा हुआ है, वो बहुत कुछ है, बहुत आनंदित है, बहुत प्रेम अपने बेटे से करता है। साइध परमेशुर से भी अधिक प्रेम वो अपने बेटे से करने लगा। तब परमेशुर ने उसकी परिच्छा की, ये कहकर कि तो अपने बेटे को कि उसने वही किया जो परमेशुर ने उससे कहा। दोस्तों कई बार परमेशुर अपने लोगों की परिक्षा करते हैं परन्तों गलत बातों से नहीं। ऐसे नहीं कि परमेशुर आपको बीमारी दे दे देंगे और बीमारी के कारण आपकी परिक्षा करेंगे नहीं। ऐसे न यहां पर परमेश्य ने उसकी परिक्षा की और उससे कहा जिसे तु प्रेम करता है। तब परमेश्य उनके इसी परिक्षा करता है। परमेश्य चाहते हैं कि हम सबसे अधिक परेम परमेश्य से करें। इसलिए बाइविल परकासित वाकिय किताब में कहती है कि तु ने पहला जैसा परेम छोड़ दिया है। परमेश्य को पहला जैसा परेम चाहिए जब अबराह ने वैसा ही किया, दोस्तों आज परमेशर आप से मुझ से हम सबसे यही चाहते हैं, कि हम सबसे अधिक प्रेम परमेशर से करें, वही पहला वाला प्रेम परमेशर से करें, किसी और चीज से नहीं, अपने बच्चों से नहीं, अपने पती से नहीं, अपने माबाप से नहीं, अपनी अन्य चीजों से नहीं, बलकि सबसे अधिक प्रेम परमेशुर से करें। और अबरहाम ने इस बात को यहां पर प्रूफ किया, हम आगे चल कर देखेंगे। तो दोस्तों, यदि आज आज आप किसी ऐसी चीज से प्रेम करते हैं, तो मैं आप से कहूंगा कि परमेशुर से सबसे अधिक प्रेम करें। तो परमेशुर से प्रेम करते हैं, तो परमेशुर चाहते हैं कि आप उसे छोड़ दें। यदि आप सबसे अधिक प्रेम अपने पैंसों से करते हैं, तो मैं आप से कहूंगा कि आपको पैंसों से नहीं, आपको परमेशुर से प्रेम करना है। एक भेक्ति प्रभीयेशमसी के पास आया है, कि मैं सूर के जाने लिए क्या करूँ, तो प्रभीयेशम ने कहा हो, तो अपना धन सभी मेपती जब कुछ बेज कर, मेरे पीछे हो ले, वो वापस चले गया, क्यों?, क्योंकि वो अपने धन से, सबसे अधिक प्रेम करता था परमेशु से नहीं परमेशु चाहते हैं कि हम उससे प्रेम करें उससे सबसे अधिक प्रेम करें ना कि अपनी चीजों से एक बेक्तिको प्रव येश्व मसी ने कहा कि मेरे पीछे हो ले उसने कहा पहले मैं अपने पिता को गाड़ने जा रहा हूँ तब प्रभु येश्व मसीने का मुर्दों को अपने मुर्दे गाड़ने दो दो मेरे पीछे हो ले लेकिन वो नहीं हुआ क्यों? क्योंकि वो अधिक प्रेम अपने माता पिता से करता था अपने घर से करता था प्रभु चाहते हैं कि हम सबसे अधिक प्रेम उससे करें सबसे अधिक प्रेम परमेशुर्ट से करें उसके पीछे चलें दोस्तों यदि आज आज आपने जीवन में किसी और से अधिक प्रेम करते हैं तो मैं आपसे कहूँगा कि परमेशुर्ट से सबसे अधिक प्रेम करें यदि आप किसी एडिक्सन में हैं किसी लत्व में है और उससे आप प्रेम करते हैं किसी रॉंग रिलेशन में हैं उससे आप प्रेम करते हैं धन संपत्ति को पाने की लाल सा अधिक है तो मैं आप से कहूंगा कि सबसे अधिक प्रेम परमेशुर से करें तो ये सब चीजें तुमें यूँ ही मिल जाएंगी सो प्रभव आपको इस वचन के द्वारा बहुतायच से आसीज दे आमीन प्रेज दे लॉड मैं दिल्ली से बात कर रही हूँ कुछ दिन पहले मुझे चक्कर आ रहा था हाथ पाव में दर्द था बहुत कुछ तकलिफ थी लेकिन मैंने आमरिता सिस्टर के यहाँ प्रातना रिक्वेस्ट बेजी थी उन्होंने मेरे लिए प्रातना की और मेरी तब्याद उसी दिन ठीक हो गई इसलिए प्रभव को मैं को प्रातना की तो आशा करती हूं कि आप सब ने प्रभु के वचन को सुनकर भौत तायद से आशीश पाई है सो आईए मिलकर हम प्रातना करें धन्यवाद धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान अति महां सामर्थ पिता हम सब outta आपका धनिवाद करते अज कि शामि प्रभू आपकी महमा प्रशन सा और बढाई करते प्रभु जी Subscribe संगति के सहभागी बंद कर प्रभू अपनी बातों को आपके सम्मुक रखे और आपके वचनों को अपने जीवन में ग्रहन करे और प्रातना करतेवे परमिश्वर हर एक परशानीयों का सल्यूशन आपकी ओर से पास सके प्यारे परमिश्वर मैं धन्यवाद करते हूँ इस fellowship के लिए प्रिता धन्यवाद करते है प्रभु तेरे लोगों के लिए प्रभु जो इस प्रातना में शामिल है। धन्यवाद करते हैं प्रमिश्व प्रभू तेरी पाक उपस्तिती के लिए प्रभू जो हमारे मद्य में हैं तेरे अलोकिक पवित्र आत्मा के लिए हम तेरा धन्यवाद करते हैं धन्यवाद देते हैं पिता पुत्र पवित्र आत्मा का अपने जीवनों से आदर और समान आप हैं मेरे परमिश्वर, आपके नाम की महिमा करते, प्रशंसा करते, तारीफ करते परमिश्व पिता, हाँ मेरे प्रभू, सच मेरे प्रभू, आप ऐसे परमिश्वर हैं, जो अपने लोगों से प्रेम करते, प्यारे खुदा, और वो चाहते हैं परमिश्वर कि हम भी प्र प्रबू आज उन हालातों को आप बदले परमेशर, वो समस्या, वो रोग, वो बिमारी, वो दुर्बलता, वो करजे, वो परिशानिया, वो संकट, वो विरोध, वो सारी बाते जो आज इनके जीवन में हैं और उन बातों से प्रबू वो स्ट्रगल कर रहे हैं, सफर कर रहे ह आज उपाए इंतजाम यश्यमसी आपके नाम से होने पाए, प्यारे प्रबू, मैं दरिवाद करती हूं प्यारे परमेशर प्रबू, जिस परकार आज हमने देखा परमेशर पिता कि आप अब्राहम की परिक्षा ली, परमेशर पिता, और प्रभू सच मेरे खुदा, आप अपने लोगों की परिक्षा लेते परमेश्व पिता ताकि परमेश्व प्रभू हम सब परमेश्व खरे उतर के प्रभू तेरे नाम से प्रेम करे प्यारे खुदावन। हम सब के भी जो विश्वास की परक होती है परमेश्वर हम सब भी परमेश्वर पिता विश्वास की परक में खरे पाई जाएं प्यारे खुदा आज प्रबू कोई भी ऐसी बाते परमेश्वर जो प्रबू आज इन भाई बहनों के जीवन में कुछ इस प्रकार से प्रबू क अपने जीवन में आपको देचे of a प्रेम तुस्थे कर सके प्यारे खुतावन पहले जैसा प्रेम प्रबी येश्वillesie प्रबुजी ये लोग तुस्षे कर पाएं प्यारे खुदावन मेरे प्रबुज़ जो बाते गलत हैं प्रमिश्वर आज इनके जीवन में वह उती चले जा रही हैं वो लिपत हैं उन बातों में प्रभू जो प्रभू बिल्कुल भी अच्छी नहीं हैं पिता इन बातों ख़ए बॉप ऍदूर करें प्यारे परमिष्वर और होने दीजे प्रभू प्रभू यह पूरे हिर्दे से प्रभू अपने पूरे जीवन में परमेशो सिर्फ और सिर्फ तुस्से प्रेम करें प्यारे खुदा और सच में प्रभू जो तेरी खोज में लगा रहता है जो तुस्से प्रेम करता है प्रभू उससे प्रभू आप उसके मांगने के उसके अवशक्त के अनुसार सारी बातों को देते परमेशो पिता आज आज आपसे दुआ है परमेशो पिता कि इन सब के प्रेमी ना बने मेरे प्रभो ये प्रेमी बने तो सिर्फ और सिर्फ येशु तेरे नाम के खुदा सिर्फ और सिर्फ तुस्से प्रेम करे प्यारे खुदावन ताकि प्रभो जो बाते इनके जीवन में प्रभो आज ये पह कि बातों के लिए प्रभून बातों के लिए इनके प्राइफ में कर रहे निराश हो प्रपु है आप इन्हें धाड़स दे परमीश मजबूत करें प्रबु इनके हिर्दे को ठर्ड़कर परमै ho forgive IT इस समय बाहो ने हैं ऑस्पिटल में भीमार अस्वस्त और तकलीफ में हैं हॉस्पिटल में हैं डॉक्ट्टरों Commission लें आप दे दिया परभू काफी लंबे समय से अपने बीचाने में फड़े हैं खुदा यह मसी आप उनके शरीर को चंगा करें परभू उनकी दुर्बलता ऑर चंगा किया हर एक रोग हर एक दुर बलता हरे कमजोर्यों को तुने दूर किया प्रभू सर से लेकर पैरों तक तुने इने चंगा किया इनकी मांसपेश्यों को इनकी नसों को इनकी हड्डियों को इनकी अंद्रूनी अंगों को परमिश्य तुने चंगा किया परमिश्य मैं धन्यवाद करते हूं आज नीन को अपने लोगों को दे पिता, दिन भर में वो चिंताओं में रहे प्रभू, समस्याओं में रहे प्रभू, तकलीफों में रहे प्रभू, निराशाओं में रहे प्रभू, परन्तु जब कोई तेरे पास आता है परमिश्वर, तो प्रभू तु उन्हें हर प्रकार की सम एक एक प्रात्नविंति यूट्यूब कमेंट में इंस्ट्रग्राम में फेस्बुक में टेलिग्राम के माध्यम से आपके लोगों ने बड़ी आशा और विश्वास के साथ में बेजाया पिता इन प्रात्नविंतियों के लिए हम दुआ करते पिता कि इन भाई बहनों की वो लोग एंप्रबू तुछे प्रेम करते हैं और विश्वास योग्ये लोग हैं प्रभू येश्वमसी आशीश दे प्रभू इनके घर घराने को इनकी कमाई पर इनके परिवार पर इनके बच्चों पर प्रभू तेरी आशीश होने पाए पिता धन्यवाद करते सारी बात